देखिए, इस वीडियो में हम बताएँगे कि इंडियन एयरफोर्स में ग्रुप डिस्कशन के दौरान introduction कैसे देना है, क्या कहना है और क्या बिल्कुल नहीं कहना है। अगर आप ये चीज़ें कहेंगे तो आप वहीं से बाहर कर दिए जाएँगे, मतलब कि अब तक का आपका जो मेहनत है वो बिल्कुल बेकार चला जाएगा। तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, मैं इसमें कुछ भी आपको लिखा लिखाया नहीं दूँगा कि आप उसी को जाओ रट के और बोल दो। मैं यहाँ पर आपको बताऊँगा कि एक्चुअल में introduction क्या होता है। तो आइए समझते हैं। पहली बात, एक चीज़ आप समझ लीजिए कि introduction क्या होता है। Introduction मतलब होता है एडवर्टीजमेंट। जी हाँ, आप खुद का एडवर्टीजमेंट करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, introduction है जो है ना वो मैक्सिमम 30 सेकेंड का होना चाहिए, मतलब 30 से लेकर के 60, मिनिमम 30 मैक्सिमम 60 कह सकते हैं, सेकेंड तक का होना चाहिए। ठीक है, तो एक्चुअल में आपके यहाँ जब आप ग्रुप डिस्कशन देते हैं जीडी के दौरान, आपको लगभग लगभग 30 सेकेंड दिया जाता है, ठीक है, कि अपना introduction दे। जब आप अपना introduction देते हैं उसके बाद आपसे बोला जाता है कि अब टॉपिक्स के बारे में कुछ बताएँ। ठीक है, तो बात करते हैं introduction की। आपको हमने बताया कि एडवर्टीजमेंट है खुद का, तो एडवर्टीजमेंट का मतलब होता है किसी का ध्यान अपनी तरफ मोड़ देना। इसलिए जो introduction है वो बिल्कुल धारदार ब्लेड की तरह होना चाहिए। ठीक है, और आगे बढ़-, बढ़ते हैं। देखिए, introduction में क्या-क्या चीज़ें बोलनी चाहिए। Introduction में अपना नाम, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, हॉबीज और स्ट्रेंथ, ये चार चीज़ें मेंशन करना चाहिए। और उसके बाद कुछ करें या ना करें कोई फर्क नहीं पड़ता है। चार चीज़ें आप लिखते चले जो जो मैं बता रहा हूं, नाम, एजुकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, हॉबीज और स्ट्रेंथ। ठीक है, ये चार चीज़ें एटलीस्ट आपको करना है। स्ट्रेंथ देखिए क्या होगा, स्ट्रेंथ आप कहाँ से देखेंगे? स्ट्रेंथ के लिए आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि top ten qualities of a soldier, मतलब कि एक सिपाही में, एक सोल्जर में कौन-कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए। तो उनमें से जो दो तीन बढ़िया लगे आप अपने introduction जो आप तैयार करेंगे, जो लिखेंगे, उसमें शामिल कर सकते हैं। या आप सर्च कर सकते हैं की रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ सोल्जर, एक सोल्जर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, उस चीज़ को आप अपने introduction के दौरान शामिल कर सकते हैं। ठीक है, तो इन चारों चीज़ों में एक बार ये होता है कि देखिए, कई बार बच्चे क्या करते हैं ना कि अपने माता-पिता का नाम बताने लगते हैं। खैर माता-पिता के नाम तक तो ठीक है, लेकिन कई बार भाई, माय ब्रदर्स नेम इज़ ये और माय सिस्टर नेम इज़ ये और मेरे जीजा जी हैं, जीजा जी का नाम ये है, जीजा जी इस कंपनी में काम करते हैं, दीदी यहाँ रहती है। देखिए आपको उन्हें, उनको जो है कि वो आपको जॉब देंगे, न कि आपके रिश्तेदार को देंगे, भाई को, बहन को, ठीक है। तो चूंकि आपके पास 30 सेकेंड ही है तो आप ये इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएंगे, name, education qualification, hobby and strength. और देखिए एक चीज़ और है कि आपको अपना नाम बताते समय माई सेल्फ का प्रयोग नहीं करना है। कई लोग बोलते हैं ना, आपने देखा होगा, कई लोग बोलते हैं myself Abhay Yadav, myself Sudheer Pandey. तो माई सेल्फ बोलना गलत है। मैंने बताया है ना कि माई सेल्फ किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट नहीं होना चाहिए। माई सेल्फ का मतलब मैं खुद, तो मैं खुद सब Sudheer Pandey गलत है। आप वहां पर फॉर्मल चीज़ें बोलेंगे। फॉर्मल चीज़ें का मतलब आप ये नोट करें, आप बोल सकते हैं my name is Sudheer Pandey या कि फिर I am Sudheer Pandey, ठीक है। Good morning to all of you, I am Sudheer Pandey, या good morning to all of you, my name is Sudheer Pandey. इसके अलावा, इन दोनों सेंटेंस के अलावा आप तीसरा कुछ नहीं बोलेंगे, hello guys this is Sudheer Pandey, नहीं, इनफॉर्मल हो जाएगा। आप वहाँ पर कोई बहुत बड़े सेलिब्रिटी नहीं हैं, वहाँ पर आप एक स्टूडेंट हैं और एक सोल्जर बनने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आप बोलेंगे। इसके अलावा अपना नाम बताने के लिए किसी भी तीसरे सेंटेंस का प्रयोग आप नहीं करेंगे। या तो बोलेंगे my name is या बोलेंगे I am. समझ में आया? चलिए, और जब आप अपनी स्ट्रेंथ बताएंगे, जब आप अपनी स्ट्रेंथ बताएंगे तो आप ये नहीं बोलेंगे कि according to me my strengths are, तो अकॉर्डिंग टू मी नहीं बोलेंगे। मैं आपको यही बता, बताते चल रहा हूं कि क्या बोलना है और क्या बिल्कुल नहीं बोलना है। तो अकॉर्डिंग टू मी बिल्कुल नहीं बोलेंगे, ये बिल्कुल नेगेटिव जाता है, गलत जाता है। पूरे ग्रुप डिस्कशन के दौरान कोई भी चीज़ आपको बोलना होगा तो आप अकॉर्डिंग टू मी नहीं बोलेंगे। जैसे लोग बोलते हैं according to me neutral, according sorry according to Newton, तो न्यूटन के अनुसार, न्यूटन के अनुसार सॉरी। लेकिन आपको जब कुछ बोलना होगा, आपको लगेगा तो आप ये तीन चीजें बोल सकते हैं। पहला, पहला बोलेंगे I feel, my strengths are. या जीडी के दौरान भी किसी बच्चे से, से कुछ बोलना होगा तो आप बोलेंगे I feel या I believe या I think. लिखिए तीन चीज़ें, तीन लाइन लिखिए, I feel, I believe, I think, यही तीनों बोलना है आपको। तो मैंने ये भी बता दिया आपको, ठीक है। इन बातों को ध्यान देंगे। जब इन बातों को ध्यान देते हुए आप अपना introduction तैयार करेंगे, ठीक है, जब आप अपना introduction तैयार करेंगे तो उस introduction को आपको एटलीस्ट, एटलीस्ट 50 बार मिरर के सामने प्रैक्टिस करना है। अब पहले आप अपना introduction तैयार कर लेंगे, उसके बाद जो जो चीज़ें मैंने बताया उसको नहीं बोलना है, जो बताया उसको बोल सकते हैं। उसके बाद आप मिरर के सामने 50 बार इसकी प्रैक्टिस करेंगे, ताकि जब वहाँ पर जाएँ तो आप बिल्कुल परफेक्ट हो, आपके अंदर कोई भी हेजिटेशन ना हो और कोई भी एरर ना हो, कोई भी गलती ना हो। 50 बार अगर आपको कम लगे तो आप इसको 100-150 बार भी कर सकते हैं, ठीक है। आपको समझ लेना है कि आप एक एक्टर हैं और आपको एक्टिंग करनी है। Hello, good morning I love you, my name is Sudheer Pandey, इस तरह से, ठीक है। तो ये कॉन्फिडेंस होता है। बड़े-बड़े एक्टर शाहरुख खान के जैसे या अमिताभ बच्चन जैसे लोग मिरर के सामने घंटों प्रैक्टिस करते हैं, तब जाकर के अपना डायलॉग बोलते हैं। तो आपको समझना है कि आपको वहाँ पर एक्टिंग करनी है, चूँकि बचपन से आज तक आप कहीं, कहीं पे भी ऐसे माहौल में नहीं गए हैं, तो एरर हो सकती है। और पहली बार में ही हो सकता है कि आपका जो मिरर के सामने प्रदर्शन हो वो बहुत अच्छा हो, तो वहीं रुक नहीं जाना है, फिर भी आपको 30-40 बार 50 बार करना है, क्योंकि पहली बार हो सकता है गलती से हो गया हो, है ना, तो आपको करना है। और उम्मीद है कि आपको जितनी बातें मैंने बताया समझ में आया होगा। तो उसके बाद अब जो क्या करना है आपको, आप क्या करेंगे कि इस जो भी मैंने नियम बताया, इन नियमों के अनुसार आप अपना इंटरव्यू तैयार करेंगे, एक पेज पर लिखेंगे, ठीक है। और या कि फिर आप कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में पहले पेज पर अपना बना लेंगे जैसे बनाना होगा। देखिए अपने स्ट्रेंथ में लिख सकते हैं ability to perform under pressure, ability to perform under pressure, कि आपकी ये स्ट्रेंथ है। I feel my strengths are ability to performance, ability to performance under pressure. मैं प्रेशर के अंडर काम कर, काम कर सकता हूँ, क्योंकि कई बार एयरफोर्स में आपको प्रेशर रहता है, है ना, लड़ाई लगी रहती है, सारी चीज़ें हो सकता है। प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच है मेरा, इफेक्टिव कम्युनिकेशन है। आप बोल सकते हैं कि सर मेरा इफेक्टिव कम्युनिकेशन जो है बहुत ही इफेक्टिव है। लीडरशिप है मेरे अंदर, I have leadership, I have leadership. Team work, I like team work, team work बोल सकते हैं, क्योंकि आप अकेले नहीं जाएँगे किसी भी मिशन पे, टीम वर्क, टीम वर्क में आपको काम करना अच्छा लगता है। तो ये जो तीन चार चीज़ें मैंने बताई, पांच चीज़ें आप अपने स्ट्रेंथ में इंक्लूड कर सकते हैं और ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा। Team work, leadership, effective communication, problem solving and ability to perform under pressure. Okay, बाकी आप हमें Instagram पे फॉलो करिए और लाइव जब भी आएंगे तो वहाँ पर देखेंगे सारी चीज़ें हम, ठीक है। The Sudheer Pandey search कर लीजिए। और जो अपना, ध्यान से इस बात को सुनिए, अपना introduction तैयार कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। जिस बच्चे का हमको लगेगा कि इनका इंट्रो, introduction जो है बहुत ही बेहतर है, उसको मैं पिन कर दूंगा, ठीक है। पिन का मतलब होता है मैं वो वाले कमेंट आपको सबसे पहले देखेगा, उसको मैं पिन कर दूंगा और उसको देख करके मैक्सिमम लोग तैयार कर सकते हैं। तो अपना अपना बनाइए, है ना। देखिए मैं चाहता तो आपको बना बनाया दे देता, पहले आप कोशिश कीजिए, नहीं हो पाएगा तो मैं दे दूंगा, ठीक है। चलिए आप बना के और कमेंट बॉक्स में लिखिए उस चीज़ को कि कैसे आप बोलेंगे। बाय बाय, टेक केयर। अपने क्वेश्चंस भी कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। जय हिंद, वन्देमातरम।